नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि आप jimikhand जो होता है, देखिए jimikhand एक सब्जी होती है जिसे Suran भी कहते हैं, jimikhand भी कहते हैं, yam भी कहते हैं। इसे जो काटना होता है और इसे पकाना होता है ना, ये थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि काटने से काफ़ी लोगों को खुजली आती है, खाने में काफ़ी लोगों को गले में ये लगता है। तो इसे आप कैसे काटें, इसे कैसे आप उबालें, आज मैं आपको बताऊंगी। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने jimikhand ले लिया है। हाथों में आपको इसे लगा लेना है सरसों का तेल, दोनों हाथों पे नीचे और ऊपर की तरफ अच्छे से आगे पीछे आपको लगा लेना है सरसों का तेल यानी कि मस्टर्ड ऑयल। उसके बाद आपको ये jimikhand लेना है यानी कि Suran जो आप बोलते हैं। देखिए Suran है ना, मैंने मार्केट से लिया है इसलिए इस तरह से कटा हुआ है। अगर आप खेतों से लेके आते हैं तो वो पूरा आता है, तो उसे बीच से काट लीजिएगा जितनी आपको सब्जी में डालने की ज़रूरत हो। उसके बाद देखिए ये जो हाथों में खुजली आती है ना, उसके लिए आपको क्या करना है, हाथों पे ये लगा लेना है सरसों का तेल, ताकि जब आप इसे कट करेंगे ना तो आपको खुजली नहीं आएगी। इसके ऊपर का छिलका निकाल ले, ताकि देखिए अगर आप नहीं निकालते छिलका, डायरेक्ट टुकड़े करते हैं तो आपको क्या होगा, जब आप इसे उबाल लेंगे ना उसके बाद आपको इसका छिलका निकालना पड़ेगा सब्जी बनाने के लिए। इसलिए पहले से ही आप छिलका निकाल के रख दीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से छिलका निकाल लिया है और मैंने इसे पहले से ही अच्छे से पानी से वॉश कर लिया था। उसके बाद ही हाथों में सरसों का तेल लगाया और अब इसके हम टुकड़े कर लेंगे। तो ज़्यादा छोटे ना करें, ज़्यादा बड़े भी नहीं, मीडियम साइज़ के टुकड़े करें ताकि सब्जी में भी डालने से आसानी हो जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसे काट लिया है। तो ये तो हो गई प्रॉब्लम आपकी सॉल्व, हाथों में खुजली है तो उसके लिए सरसों का तेल बता दिया। अब काफ़ी लोगों को, सभी लोगों को नहीं पर काफ़ी लोगों को ऐसा लगता है कि ये जो jimikhand या yam या Suran खाने के बाद ना गले में वो थोड़ा सा चुभता है, तो उसके लिए आपको चाहिए नींबू। सबसे पहले कुकर में हम ये कटे हुए टुकड़े डाल देंगे jimikhand के और इसी के साथ ना एक गिलास पानी। अब आपको ले लेना है एक नींबू, उसे आधा काट लेना है, इसके बीज निकाल लेने हैं। नींबू डाल दीजिए कुकर के अंदर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक डाल देंगे। ऐसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आधा करके पूरा ही नींबू आपको डाल देना है। कुकर का ढक्कन दे देंगे और इसे हम दो सीटी यानी कि दो विसल आने तक पका लेंगे। जैसे ही पक जाए, पूरा प्रेशर निकल जाए, उसके बाद ही ढक्कन को खोलें। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने ढक्कन को खोल लिया है और अब ये जो नींबू है वो हमें निकाल लेना है। तो दूसरी जो प्रॉब्लम थी जो गले में अटकता है सब्जी में कैसे भी खाने से, तो वो भी आपकी हट गई। तो आप कैसे काटे और कैसे उबाले वो आपको बता दिया। अब आप इसकी कोई भी तरह सूखी या ग्रेवी वाली सब्जी बनाएं और मुझे कमेंट्स बताएं कि आपको ये वीडियो कितनी हेल्पफुल हुई। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.